अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बच्चों, हम पंचम Scholarship के Paper solution देख रहे हैं। इससे पहले हमने पंचम Scholarship का मुकम्मल कोर्स वीडियो और टेस्ट की शक्ल में हमारे YouTube channel Tech Learning School पर अपलोड कर चुके हैं। उसकी लिंक आपको ऊपर दे रही हूँ और अगर आपने अब तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसे ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कीजिए ताकि नए वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। आज हम उर्दू ज़बानदानी का फरवरी 2018 का सेट ए का पर्चा हल हल करेंगे। देखते हैं, उर्दू में सवाल नंबर एक से पच्चीस तक होते हैं। सवाल नंबर एक तक तीन के लिए हिदायत दी गई है। दर्जा ज़ैल इक्तिबास बगौर पढ़िए और पूछे गए सवालात के जवाबात का सही मुतबादल तलाश करें। और हमें ये इक्तिबास दिया गया है। मैं इक्तिबास पढ़ती हूँ, आप बगौर सुनिए। डॉक्टर ज़ाकिर हुसैन हमारे मुल्क के तीसरे सदर जमहूरिया हुए हैं। वो 8 फरवरी सन अठारह सौ सत्तानवे को हैदराबाद में पैदा हुए। उनके वालिद फ़िदा हुसैन ख़ान हैदराबाद में वकालत किया करते थे। डॉक्टर ज़ाकिर साहब, ज़ाकिर हुसैन साहब अभी इब्तदाई तालीम हासिल कर रहे थे कि उनके वालिद का इंतकाल हो गया। चुनांचे वो हैदराबाद से उत्तर प्रदेश आ गए और इटावा के इस्लामिया हाई स्कूल में उन्हें दाखिल किया गया। स्कूल की तालीम ख़त्म करके उन्होंने कुछ दिनों लखनऊ के एक कॉलेज में पढ़ाई की। फिर अलीगढ़ में सर सैयद के जारी किए गए मशहूर मोहम्मडन एंग्लो ओरिएंटल कॉलेज में दाखिल हुए, जहां वो एमए कर रहे थे। इन्हीं दिनों महात्मा गांधी के कहने पर मौलाना मोहम्मद अली जौहर, मौलाना अबुल कलाम आज़ाद, मुख्तार अहमद अंसारी, हकीम अजमल खान और दूसरे कौमी रहनुमाओं ने दिल्ली में जामिया इस्लामिया कायम किया। बहुत से तालिब इल्म और असातिज़ा मुस्लिम यूनिवर्सिटी से अलग होकर जामिया में आ गए। ज़ाकिर साहब भी इनमें शामिल थे। वो उस वक्त पढ़ते भी थे और पढ़ाते भी थे। जामिया मिल्लिया में कुछ अरसा काम करने के बाद आला तालीम के लिए वो यूरोप के मुल्क जर्मनी चले गए। तो ये हमारा इक्तिबास है। इस पर मुनहसिर हमें तीन सवालात दिए गए हैं। पहला सवाल है, ज़ाकिर, डॉक्टर ज़ाकिर हुसैन की पैदाइश, तारीख़ पैदाइश क्या है? यहाँ पर हमें सिर्फ तारीख पूछी गई है। तो देखते हैं, हमने यहाँ पर अभी देखे थे कि 8 फरवरी, यहाँ पर मैंने अंडरलाइन की हूँ, 8 फरवरी जो है उनकी तारीख पैदाइश है। तो ये हमारा जो 4 नंबर का ऑप्शन है वो सही है, 8 फरवरी। अगला सवाल देखेंगे, डॉक्टर ज़ाकिर हुसैन ने अपनी हाई स्कूल तक की तालीम किस रियासत में मुकम्मल की? देखिए, एक बात हमें गौर करना है, उत्तर प्रदेश, हैदराबाद, इटावा और लखनऊ, यहाँ पर हमें रियासत पूछी गई है। और यहाँ पर हमने जब पैराग्राफ में देखे इकतबास में, यहाँ पर इटावा के इस्लामिया हाई स्कूल में उन्हें दाखिल किया गया, लेकिन वो उत्तर प्रदेश इस रियासत में आता है, इसलिए हमने गड़बड़ नहीं करनी है, हमें रियासत पूछी है इसलिए हम उत्तर प्रदेश, ये सही जवाब होगा, हम उत्तर प्रदेश एक नंबर वाले ऑप्शन को फिल करेंगे। अगला सवाल देखते हैं तीन नंबर का, डॉक्टर जाकिर हुसैन आला तालीम हासिल करने किस मुल्क चले गए? यहाँ पर भी हमें गौर करना है, यूरोप, जामिया, जर्मनी, अलीगढ़। देखिए हमने इक्तिबास में देखे हैं, सबसे आखिरी जुमला है, कुछ अरसे काम करने के बाद आला तालीम के लिए वो यूरोप के मुल्क जर्मनी चले गए। तो यहाँ पर जर्मनी जो है वो सही मुल्क है। हम यहाँ पर शुरू में ही जब पढ़ रहे थे तो उस वक्त भी उन्होंने एमए किए अलीगढ़ में, सर सैयद के जारी किए हुए मोहम्मदन एंग्लो ओरिएंटल कॉलेज में, फिर हाई स्कूल भी है, इब्तिदाई तालीम भी दी गई है। तो हमें कंफ्यूज नहीं होना है, बल्कि हमने एक ही मर्तबा अच्छे तरीके से तवज्जो से सवाल को, इक़्तिबास को पढ़ना है। तो हमारा जो सही जवाब है वो तीन नंबर का ऑप्शन जर्मनी है, क्योंकि वो यूरोप के शहर, यूरोप के मुल्क जर्मनी में आला तालीम हासिल करने के लिए गए। चौथा सवाल देखिए, चार ता छः के लिए ये इश्तेहार दिया गया है। मंदरजा ज़ैल इश्तेहार बगौर पढ़िए और पूछे गए सवालात के जवाबात का सही मुतबादिल तलाश करें। यहाँ पर चार ता छः यानी चार, पाँच और छः, इस तरह से यहाँ पर भी तीन सवालात हैं जो कि इस इश्तेहार पर मुनहसिर है। तो ये जो आसानी से मिलने वाले मार्क्स होते हैं इसे ध्यान से पढ़ना है और सवालात जो दिया गया है पैराग्राफ या फिर इश्तेहार या नज़म, उसी में उसका जवाब होता है। तो इसमें मार्क्स हमारे कट होने का चांस नहीं होता है, लेकिन हमें सिर्फ बगौर पढ़ना है। तो देखिए मैं यहाँ पर पढ़ रही हूँ, आप सुनिए। मुफ्त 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 आँखों के इलाज का कैंप। तमाम लोगों को इत्तला देते हैं कि बरोज़ इतवार 12 मार्च 2017 को ज़िला परिषद स्कूल उर्दू स्कूल पूना में माहिर डॉक्टरों के ज़रिए आँखों की जांच का कैंप रखा गया है। ज़रूरतमंद हजरात इससे इससे इस्तिफ़ादा हासिल करें। वक्त सुबह 10 बजे से शाम 5 बजे तक होगा। नोट, 40 साल से ज़ायद उम्र वाले मरीजों को मुफ्त दवाइयाँ दी जाएगी।
राब्ता है अब्दुल्ला और यहाँ पर नंबर दिया गया है। माहिर डॉक्टर जो है वो एक डॉक्टर अब्दुल करीम है एमएस, और दो नंबर पे डॉक्टर का नाम है डॉक्टर देशपांडे एमएस, यानी यहाँ पे दो डॉक्टरों के नाम दिए गए हैं। देखिए हम सवाल देखते हैं, मंदरजा बाला इश्तेहार में कैंप किस रोज़ रखा गया है? तो यहाँ पर हमें कैंप जो है हम इसमें देखेंगे तो आपको समझ में आएगा कि बरोज़ इतवार बारह मार्च है ना, तो यहाँ पर बरोज़ इतवार है तो हमें रोज़ पूछा गया है किस रोज़ में, यानी कौन से दिन पूछा गया है। दो नंबर का ऑप्शन हमारा सही है, इतवार के रोज़ कैंप रखा गया। अगला सवाल जो कि इश्तेहार पर ही मुनहसिर है, मंदरजा वाला इश्तेहार में कितने डॉक्टर का जिक्र आया है? अभी हमने देखे सबसे आखिरी में पढ़े हैं डॉक्टर अब्दुल हकीम और डॉक्टर देशपांडे, इस तरह से ये दो डॉक्टर्स के नाम आए हैं। तो यहाँ पर देखो हम दो नम दो जो है वो चार नंबर के ऑप्शन पर है, इसलिए हम चार नंबर का ऑप्शन फिल करेंगे। अगला सवाल ये भी है, इश्तेहार पर ही मुनहसिर सवाल है। इश्तेहार में मुफ्त दवाइयों की सहूलत के लिए उम्र की क्या शर्त रखी गई है? तो हमने यहाँ पर इश्तेहार में देखे हैं, देखिए चालीस नोट दी गई है, चालीस साल से ज़ायद उम्र वाले। तो यहाँ पर जो ऑप्शन है तीन नंबर का ऑप्शन चालीस साल से ज़ायद, ये हमारा सही जवाब होगा, क्योंकि चालीस साल से ज़ायद उम्र वाले अफराद के लिए मुफ्त दवाइयाँ दी जाएगी। सात नंबर का सवाल है, मंदरजा ज़ैल जुमले में ख़त कशीदा लफ्ज़ की किस्म पहचानिए। देखिए हमें जो पर्चा दिया गया था उसमें ख़त जो है यानी जो अंडरलाइन करना भूल गए थे शायद, वहाँ पर प्रिंट नहीं हुआ है। अगर यहाँ पर सपोज उन्हें यहाँ पर अगर लकीर होती तो वो जो है इस्म के जगह पर ज़मीर का इस्तेमाल होता। अगर हम फ़र्ज़ करते हैं कि उन्हें है, उन्हें के नीचे अंडरलाइन है तो ये ज़मीर है, क्योंकि उन्हें जो है ये इस्म के जगह पर इस्तेमाल होने वाले या इस्म की बजाय इस्तेमाल होने वाले लफ्ज़ को ज़मीर कहते हैं, इसलिए हम यहाँ पर उन्हें को अंडरलाइन समझकर ज़मीर करेंगे। अगला सवाल देखते हैं, मंदरजा ज़ैल मुतबादिल में से गलत जुमला पहचानिए। यहाँ पर देखिए जवाब दिया, ऑप्शन दिए गए हैं, फसल बर्बाद हो गया, घर टूट गया, बादल बरसे और ज़मीन फट गई। तो देखिए यहाँ पर मुज़क्कर और मुअन्नस के हिसाब से हमें जुमले की जुमला बंदी भी देखना है। ये सही और गलत जुमला ये टॉपिक में का जुमला सवाल है, क्योंकि हमें स्कॉलरशिप में ये एक टॉपिक है कि गलत और सही जुमला बंदी और गलत और सही अल्फाज भी है। तो ये जुमले में से सवाल लिया गया है, फसल बर्बाद हो गया, फसल जो है वो मुअन्नस है, इसलिए फर-, फसल बर्बाद हो गई आना चाहिए था। यहाँ पर एक नंबर का ऑप्शन जो है वो हमारा सही होगा, क्योंकि वो गलत जुमला है।
अगला देखिए सवाल, मंदरजा ज़ैल लफ्ज़ की जमा मुतबादिल में तलाश करें। शायर, वाहिद जमा में से ये सवाल लिया गया है। शायर के लिए जो एक अगर है तो शायर कहेंगे और बहुत सारे हैं यानी जमा है तो शोरा होगा। शोरा देखिए यहाँ पर दो नंबर पर है शोरा, यानी हमारा दो नंबर का ऑप्शन सही है। अगला सवाल दस नंबर का, मंदरजा ज़ैल जुमले का ज़माना पहचान कर सही मुतबादिल तलाश करें। हमें ज़माना पहचानना है। अरब का मशहूर शहर खैबर उनका वतन था। तो देखिए यहाँ पर था दिया गया है, यानी यहाँ पर था से समझ में आ रहा है कि ये गुजरा हुआ ज़माना है, यानी ज़माने माजी, गुजरे हुए ज़माने को हम माजी कहेंगे, यानी ये ज़माने माजी का जुमला है। तीन नंबर का ऑप्शन हमारा सही है। अगला सवाल देखते हैं, मंदरजा ज़ैल जुमले में इमले के एतबार से कौन सा लफ्ज़ गलत है, पहचानिए। रोज़ाना वक्त पर मदरसा आया करो। देखिए यहाँ पर रोज़ाना वक्त पर मदरसा आया करो, इसमें एक भी लफ्ज़ ऐसा नहीं है जो कि इमले के एतबार से गलत है। ये यहाँ पर एग्ज़ाम में ही सवाल देने में गलती हुई है। एक जो है कोई भी एक लफ्ज़ उसमें गलत देना चाहिए था, लेकिन वो गलत सही, वो भी सही आ गया है। इस तरह के सवालात कभी-कभी मिस्टेक्स हो जाती है पेपर में, लेकिन बच्चों ने उस सवाल का भी कोई ना कोई जवाब फिल कर कर आना है, क्योंकि अगर वैसा करते हैं तो ये सवाल जो है वो मिस्टेक होने की वजह से उसके मार्क्स मिलेंगे। का सवाल, मंदरजा ज़ैल मुहावरे का मतलब पह-, मुतबादिल में से पहचानिए। भीगी बनना, यानी भीगी बिल्ली बनना का मतलब होता है दुबकना, यानी हमारा चार नंबर का ऑप्शन सही है। अगला सवाल, मंदरजा ज़ैल कहावत को मुनासिब मुतबादिल से मुकम्मल करो। आसमान से गिरा डैश डैश डैश, खजूर में अटका, ज़मीन पर गिरा, दरख्त पर अटका, मैंने पकड़ा। तो देखिए बच्चे जब बच्चों के नज़र के सामने से जब इस तरह के कहावतें मुहावरे जाते हैं तो उसी वक्त उन्हें सही जवाब मालूम होता है। तो इसलिए आपने भी मुहावरे और कहावतें याद करना है ताकि वो जब आए, वो आते ही हैं, हर साल आते हैं, तो हमने आसानी से मिलने वाले मार्क्स को छोड़ना नहीं है। तो यहाँ पर देखिए आसमान से गिरा, खजूर में अटका, ये सही कहावत मुकम्मल होगी। तो एक नंबर का ऑप्शन हमारा सही है। अगला सवाल है, मुनासिब मुतबादिल का इस्तेमाल करके जुमला मुकम्मल करें।
हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की डैश डैश की मुद्दत दो बरस और तीन महीने थी। देखिए, इस तरह के सवालात भी हमारे जनरल नॉलेज पर मुनहसिर भी सवालात कुछ आते हैं जो ज़बान से मुतालिक आम मालूमात पर मबनी सवालात में से हो गए। तो हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु थे जो कि हमारे खलीफा है, तो उन्होंने उनकी जो ये मुद्दत है वो खिलाफत की है, सदारत, खिलाफत, बादशाहत और सदाकत। तो उन्होंने जो किए थे, ये जो अरसा है वो खिलाफत का है, तो इसलिए हमारा जो दो नंबर का ऑप्शन है वो सही है। अगला सवाल देखिए, यहाँ पर सवाल नंबर पंद्रह ता सत्रह के लिए ये मुकालमा दिया गया है। मंदरजा ज़ैल मुकालमा बगौर पढ़िए और पूछे गए सवालात के जवाबात मुतबादिल में से तलाश करें। अकबर, तुम इतने दिन स्कूल क्यों नहीं आए? मैं बीमार हो गया था। आपके साथ कौन है? ये मेरी अम्मी है। आपका नाम क्या है बेटे? मेरा नाम अब्दुल रहीम है। बेटा, ये पिछले आठ दिन से बीमार था, इसलिए वो स्कूल नहीं आया। आप एक काम करें, आप हमारे क्लास टीचर से मिल लें। अच्छा ठीक है। अरे अकबर, तुम क्लास टीचर को मिलने के बाद इधर ही खेलने आओ, अभी दस बजने में पंद्रह मिनट बाकी है। अच्छा मैं आता हूँ, मगर मैं खेलूँगा नहीं। कोई बात नहीं। एक मुकालमा है, इसे हमने बगौर पढ़ना है। पढ़ते वक्त ही हमने जो भी किरदार है उसमें उसको अंडरलाइन करना है ताकि हमें सवालात के जवाबात तलाश करने में आसानी हो। इस पर मुनहसिर हमारा सवाल है पंद्रह नंबर का, मंदरजा बाला मुकालमे में कितने लोग शामिल हैं? तो देखिए यहाँ पर हमने मुकालमे में देखे, एक तो अब्दुल रहीम है, अम्मी है और एक अकबर है, जो कि यहाँ पर अकबर की तबीयत ख़राब है, अक-, अकबर की अम्मी है और वो अब्दुल रहीम है जो कि पूछ रहा है कि अकबर तुम इतने दिन स्कूल क्यों नहीं आए। तो ये जो जुमला है वो अब्दुल रहीम का है। तो इस तरह से हमें समझना है पढ़ते वक्त ही। तो यहाँ पर जो है वो तीन लोग शामिल है इस मुकालमे, मुकालमे में। तो यहाँ पर एक नंबर का ऑप्शन हमारा सही है। इसी मुकालमे पर मुनहसिर अगला सवाल है, मंदरजा बाला मुकालमा किस जगह पर हुआ है? तो देखिए यहाँ पर हमने देखे हैं कि खेलने आओ, है ना। अरे अकबर, तुम क्लास टीचर को मिलने के बाद इधर ही खेलने आओ। तो खेलने के लिए कहाँ पर होते हैं हम? मैदान में होते हैं। तो यहाँ पर तीन नंबर का ऑप्शन जो है वो मैदान पर ये सही है। अगला सवाल, ये भी मुकालमे पर मुनहसिर है, तीन सवालात होते हैं। मंदरजा बाला मुकालमा किस वक्त हुआ है? तो देखिए हमने यहाँ पर देखे कि अभी दस बजने में पंद्रह मिनट बाकी है, यानी दस बजने में यानी सु-, स्कूल की शुरुआत का वक्त है, यानी सुबह का वक्त है। तो ये सुबह में यानी तीन नंबर का ऑप्शन हमारा सही है।
अगला सवाल अठारह नंबर का, मंदरजा ज़ैल में से गलत जोड़ी का मुतबादिल नंबर मुतबादिल में तलाश करें। झुंड, ग्रोह, माजरा, वाकया, दाना, अकलमंद, चिराग, रोशनी। तो देखिए अगर हम ज़रा सा गौर करेंगे तो हमें समझ में आएगा कि ये हम मायनी अल्फाज है, झुंड, ग्रोह, माजरा, वाकया, दाना, अकलमंद। लेकिन चिराग के लिए जो है सही जोड़ी जो है वो दिया आना चाहिए थी, लेकिन यहाँ पे रोशनी है, इसलिए ये जो है हम गलत जोड़ी है। चार नंबर का ऑप्शन हमारा सही है। आगे देखते हैं, मंदरजा ज़ैल लफ्ज़ की ज़िद मुतबादिल से तलाश करें। हमें ज़िद पूछा गया है। निहा, निहा जो है वो उसकी ज़िद जो है वो आया है। निहा और आया, निहा का मतलब है छुपा हुआ, आया यानी जाहिर, यानी यहाँ पर देखिए छुपा, बातिन, गिरा, ये जो है छुपा जो है उसका हम मायनी है। तो इस तरह से हमें गौर से सवाल को पढ़ना है कि हमें ज़िद पूछा गया है। तो निहा और आया ये उसकी ज़िद हुई, तो दो नंबर का ऑप्शन हम फिल करेंगे। अगला देखिए, मंदरजा ज़ैल मुअम्मे में सवालिया निशान की जगह सही मुतबादिल मुंतखब करें। ऐन, अलीफ, सवालिया निशान, फिर दाल, ऐन, अलीफ, सवालिया निशान, मीम, ऐन, अलीफ, सवालिया निशान, बे। तो देखिए यहाँ पर अल्फाज के हुरूफ के ग्रोह दिए गए हैं ऑप्शन में, हमें किसी भी एक ग्रोह का के तमाम हुरूफ जो है उसमें सेट हो गए। तो ऐन, अलीफ और फिर यहाँ पर अगर हम पहले वाले ऑप्शन को लेकर देखते हैं तो यहाँ पर बे जो है वो लिख कर देखेंगे तो आबिद होगा। तो देखिए आलिम होगा और आ किल आकिब होगा, है ना। तो हम लिख कर देखते हैं, पहला वाला आबिद, दूसरा वाला आलिम और तीसरा वाला लफ्ज़ बनता है आकिब। तो इस तरह से ये जो बामानी अल्फाज बन रहे हैं, इसलिए हमारा एक नंबर का ऑप्शन जो है वो सही है। अगला सवाल देखेंगे, मंदरजा ज़ैल मुतबादिल में से मुरक्कब लफ्ज़ कौन सा नहीं है पहचानिए। यानी यहाँ पर तीन मुरक्कब लफ्ज़ है और एक मुरक्कब लफ्ज़ नहीं है। आह वज़ारी, खिदमत खल्क, तखाब, फलाह व बहबूद। तो देखिए जोड़ अल्फाज, जब दो जोड़ अल्फाज को मिलाकर यहाँ पर मुरक्कब लफ्ज़ बना है, आह व ज़ारी, खिदमत खल्क, खिदमत और खल्क मिलकर मुरक्कब लफ्ज़ खिदमत खल्क बना है। लेकिन यहाँ पर ये जो है एक लफ्ज़ है, यहाँ पर दो लफ्ज़ नहीं है, अलग अलग लफ्ज़ जो है दो मिलकर मुरक्कब लफ्ज़ बनते हैं। तो यहाँ पर सिर्फ एक ही लफ्ज़ दिया गया है। फलाह व बहबूद यहाँ पर भी दो अल्फाजों का मजमुआ है, इसलिए ये मुरक्कब लफ्ज़ है। यानी हमारा जो मुरक्कब लफ्ज़ नहीं है वो तीन नंबर का ऑप्शन है इंतखाब, इसलिए हम उसे फिल करेंगे। अगला सवाल देखते हैं, मंदरजा ज़ैल अल्फाज के मजमुए के लिए एक लफ्ज़ मुतबादिल में से तलाश करें। जुल्म सहने वाला, तो देखिए यहाँ पे जुल्म सहने वाला कहा गया है, जुल्म करने वाला नहीं। हमने जल्दबाजी नहीं करना है, गौर से पढ़ना है। जुल्म सहने वाले को मजलूम कहेंगे, जो जुल्म सह रहा है, और जो जुल्म कर रहा है उसे जालिम कहेंगे। तो हमें सहने वाला पूछा गया है, इसलिए हमारा एक नंबर का ऑप्शन सही है। तेईस नंबर का सवाल देखते हैं, मंदरजा ज़ैल में से गैर मुनासिब मुतबादिल तलाश करें। गैर मुनासिब पूछा गया है। आदमियों की भीड़, ये सही है, आदमी बहुत सारे होते हैं तब उस उसे हम आदमियों की भीड़ कहेंगे। नोटों का बंडल कहेंगे, बहुत सारे नोट हैं तो उसे हम नोटों का बंडल कहेंगे। परिंदों का झुंड, ये भी सही है। और रेशम का लच्छा गुच्छा जो है वो गलत है, गैर मुनासिब मुतबादिल है, क्योंकि रेशम का जो लच्छा होता है और जो गुच्छा यहाँ पर उसके लिए दिया गया है वो बालों का होता है, इसलिए ये रेशम का गुच्छा ये गैर मुनासिब मुतबादिल है। यहाँ पर सही रेशम का लच्छा होना चाहिए था, तो चार नंबर का ऑप्शन हमारा सही है। सेकेंड लास्ट क्वेश्चन है, देखिए मंदरजा ज़ैल दिए गए जानवर के बच्चे का नाम मुतबादिल से तलाश करें। यहाँ पर हमें कुत्ते का कहा गया है, यानी बच, इसके बच्चे को क्या कहते हैं, कुत्ते के बच्चे को क्या कहेंगे। पहला ऑप्शन है बच्चा, ये इंसान के बच्चे को हम बच्चा कहेंगे। दूसरा है पिल्ला, पिल्ला जो है वो कुत्ते के बच्चे को कहते हैं, ये सही उसके लिए ऑप्शन है। आगे का भी देखते हैं, बछड़ा, बछड़ा जो है वो गाय के बच्चे को कहेंगे। मेमना जो है वो बकरी के बच्चे को कहेंगे। तो इसलिए कुत्ते का जो है वो पिल्ला होता है, यानी दो नंबर का ऑप्शन हमारा सही है। आखिरी सवाल जो कि सवाल नंबर एक से पच्चीस तक उर्दू में होते हैं, इसलिए ये उर्दू के सवालिया पर्चे का आखिरी सवाल है। मंदरजा ज़ैल जुमला मुनासिब मुतबादिल से मुकम्मल करें। हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु मुसलमानों के डैश डैश खलीफा थे। तो ये भी हमारे जनरल नॉलेज पर ही मुनहसिर सवाल है। चौथे, तीसरे, दूसरे, पहले के लिए हमें हमारी इस्लामी नॉलेज भी ज़रूरी है कि उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु जो है वो कितने नंबर के खलीफा थे। तो देखिए सबसे पहले जो खलीफा थे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद में खिलाफत शुरू हुई थी और सबसे पहले खलीफा हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु थे, फिर हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, फिर उस्मान गनी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु और फिर लास्ट में हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु। तो इस तरह से हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु जो है वो मुसलमानों के दूसरे खलीफा थे।
ये हमारा दो नंबर का ऑप्शन सही है। इस तरह से हमने एक से पच्चीस तक सवालिया पर्चा 2018 का हमने हल किए हैं। इंशाल्लाह हमारा अगला वीडियो जो है वो रियाजी 2018 का हलशुदा पर्चा होगा। इंशाल्लाह हम मिलेंगे अगले वीडियो में। शुक्रिया।